यम्राज कोई सधारन देवता नहीं है, बल्कि वहो एक ऐसे देवता हैं, जो बड़े से बड़े राजाओं, देवताओं और राक्षसों को हराने का दम रखते हैं। सूरे देव का विवाह हुआ था, तब संग्या ने दर्ज सूरे देव की और देखा, तो सूरे देव ने कहा कि तुम्हारा जो पुत्र होगा, वह लोगों के प्राण लेने वाला होगा। सार्व प्रथम यमुना ने ही यम को धागा बांद कर रक्षा बंतन की नीव रखी थी। यम लोग में उसी तरह रहते हैं, जैसे बैकुंत लोग में स्वामी नरायण, यम राज यानि धरम के देवता ही महा भारत के पांटवों के सबसे बड़े भाई युदिष्टिर के पिता कहलाते हैं। लेकिन क्या आपको पता हैं, यम राज को मृत्यू का देवता बंदने से पहले खुद मरना पड़ा था। चलता रहा और शनी देव और यम राज की बीच का युद्ध भ्याकर मोड लेने लगा। सुर्य देव समिट सभी देवताओं ने इस युद्ध को रोकने का प्रयास किया, लेकिन सभी फिफल हो गए। युकि शनी देव को बालने अवस्था से ही महादेव का आशिरवात और उनकी कृपा के साथ साथ उनकी द्वारा दीगे दिरे शक्तिया भी प्राप्त थी। लिहाजा शनी देव ने यमराज को परास्त कर दिया और उन्हें अपने दंड आस्तर से ब्रित्व के घाड उतार दिया। इस सत्य को परिवर्दिन नहीं कर सकते। तब शनी देव ने स्वयम महादेव से फ्रादना की और उन्हें यम को जीवित करने के पीछे का ठोस कारण भी बताया। शनी देव ने भगवान शिव को कहा कि एक महा के बाद मृत्यू के देवता का दाइत्व संभालने के लिए महादेव आप स्वयम देवताओं में से किसी ना किसी का चेन करने वाले थे। इस चेन का अधार होता है मृत्यू के चक्र को पूरा करना। यम देवता पुत्र है कि तु उन्हें किसी भी प्रकार की देविय शक्ती प्राद नहीं हुई थी। इसी कारण वहें अमरित से वन्ची थे और उनकी मृत्यू हुई। अब उनकी मृत्यू पर उन्होंने मृत्यू का चक्र सर्वर्था पृत्वी पर पूरा कर लिया है। इस अधार पर महादेव को यम को ना सिर्फ जीवित करना चाहिए बल्कि उन्हें मृत्यू का देवता भी बनाना चाहिए। भगवान शीव शनी देव के तर्क से अत्यंत प्रसंद हुए और उन्होंने शनी देव के आगरह पर सूर्य पुत्र यम को जीवित कर दिया। भगवान शीव ने सूर्य पुत्र यम को मृत्यू के देवता का कारेभार भी सोबा और इस प्रकार सूर्य पुत्र यम मृत्यू के बाद यम राज़ बने। तो मित्रो यह है था आज के हमारा वीडियो तो मैं बिलूँगा आपको अगले ऐसे ही किसी और वीडियो में तब दिखे लिए जय श्री कृष्णा